इग्नू के अधिकतर विद्यार्थियों या छात्रों में यह कन्फ्यूजन रहता है या दुविधा रहता है। जो भी छात्र अपना इग्नू में एडमिशन कराना चाहते हैं वो जानना चाहते हैं कि ODL Mode क्या होता है और Online मोड या ऑनलाइन प्रोग्राम जो इग्नू द्वारा संचालित होता है, इन दोनों में सामान्य क्या अंतर है। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में बता दे रहा हूं कि इन दोनों में क्या अंतर है और सबसे ज़्यादा पॉपुलर कौन है और किसमें एडमिशन लेने से क्या आपको हानि होगा, क्या आपको लाभ होगा और क्या प्रक्रिया होती है इन दोनों में एडमिशन का। इन सभी विषयों को आपको हम इस वीडियो में अच्छे से विस्तार से समझाएंगे और बताएंगे। वीडियो प्रारंभ करने से पहले बता दूं कि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी कभी मैं इग्नू संबंधित कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाए। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ कर देखिए, ODL Mode और Online मोड। सबसे पहले जान लेते हैं कि Online मोड क्या है। जो ऑनलाइन शब्द है अधिकतर आप सुनते होंगे, जानते होंगे, अब इसमें ज़्यादा हमें बताने की आवश्यकता नहीं है कि ऑनलाइन क्या होता है। ऑनलाइन मतलब एक डिजिटल, पूरी तरीके से संचार द्वारा, डिजिटल माध्यम द्वारा ही आपका ये जो कोर्स है कंप्लीट कराया जाता है, इसको पूरा किया जाता है और इसका एडमिशन, असाइनमेंट, एग्जाम सब कुछ आपका ऑनलाइन होगा। ऑनलाइन आपका क्लास चलेगा, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे वार्तालाप करते हैं, आमने सामने देखकर, उसी प्रकार से इसका क्लास चलता है। बस ऐसे ही डिजिटल तरीके से आपका जो कोर्स है वो कंप्लीट कराया जाता है, बस इतना ही अंतर होता है, वो भी घर बैठे, कहीं और जाना नहीं होता। चलिए और जान लेते हैं कि ODL Mode क्या है। ओडीएल यानी open distance learning system, ये एक परंपरागत सिस्टम है जो वर्षों से इग्नू में संचालित हो रहा है और यही ज़्यादा पॉपुलर है, अधिकतर छात्र इसी में एडमिशन लेते हैं। ये कोरोना काल की वजह से थोड़ा सा पॉपुलर हो गया क्योंकि उस समय कोई भी क्लास करने या एग्ज़ाम देने एग्ज़ाम सेंटर नहीं जाता था, इसलिए इग्नू ने ऑनलाइन मोड में भी प्रोग्राम संचालित किया। कोर्स संख्या की बात करें तो इसमें आपको पूरा कोर्स मिल जाएगा, इसमें मात्र कुछ गिने चुने हुए कोर्स ही संचालित होते हैं ऑनलाइन मोड में। तो आप समझ गए होंगे कि ऑनलाइन मोड क्या है। पूरी तरीके से डिजिटल यानी संचार पे आपके इंटरनेट पर आधारित एक प्रोग्राम, एक कोर्स होता है। अब दोनों में अंतर थोड़ा सा समझ लीजिए, वास्तविक अंतर क्या है। एडमिशन फॉर्म कब आता है? देखिए एडमिशन फॉर्म दोनों का एक ही बार आता है। दो बार आप जानते हैं कि साल में एडमिशन होता है इग्नू में, एक जुलाई सेशन बोला जाता है, एक जनवरी सेशन बोला जाता है, ठीक। और दोनों में एडमिशन का जो फॉर्म है, जुलाई सेशन वाले में जून में आता है और जनवरी का दिसंबर में आता है, ठीक। तो आप दोनों का सेम है, जब ये वाला आएगा तो साथ में ये वाला आएगा, ये ये अलग अलग नहीं आएगा, साथ ही में आएगा। और दोनों का जो सत्र है, जुलाई सत्र के जून में, जनवरी सत्र के लिए दिसंबर एडमिशन का फॉर्म आ जाएगा, सॉरी। तो चलिए देखिए, इसके बाद ये पॉइंट हो गया। इसके बाद एडमिशन प्रक्रिया, जो एडमिशन प्रक्रिया इसका है वही इसका है। ऑनलाइन इसमें भी आवेदन करना है आपको, ऑनलाइन इसमें भी आवेदन करना है।
और जो प्रक्रिया है चुनने का, इसमें भी कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है, इसमें भी कोई एंट्रेंस एग्जाम आपका नहीं होता है। सेम प्रोसेस होता है एडमिशन प्रक्रिया का, ना कोई मेरिट ना कोई एंट्रेंस एग्जाम, डायरेक्ट आपका एडमिशन दोनों में हो जाता है। ठीक, ये आप समझ गए होंगे। इसके बाद आता है कि रीजनल सेंटर। देखिए जो ODL Mode होता है इसमें आपको एक रीजनल क्षेत्रीय कार्यालय चुनना होता है कि आप जिस क्षेत्र में है उस क्षेत्र का एक मेन शहर चुना जाता है। मान लीजिए आप लखनऊ में है, पटना में है, भुवनेश्वर में है, भोपाल में है, गुवाहाटी में है, जम्मू में है, तो उसके आसपास आप रहते होंगे तो वो जो मेन सिटी है आपका एक क्षेत्रीय हो जाता है, क्षेत्रीय हो जाता है। ठीक, मान लीजिए पटना, लखनऊ जो भी हो, आपका ये रीजनल सेंटर हो जाता है। इसके अंदर अनगिनत मतलब 50-60 स्टडी सेंटर संचालित होते हैं। इसमें रीजनल सेंटर नहीं चुनना होता है आपको, इसमें रीजनल सेंटर चुनना होता है। इसमें आपको एक स्टडी सेंटर चुनना होता है, इसमें आपको स्टडी सेंटर नहीं चुनना होता है। रीजनल सेंटर क्या है, स्टडी सेंटर क्या है, यह वीडियो विस्तृत रूप से आपको हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और स्टडी सेंटर पे आप अपना ऑफलाइन मोड में असाइनमेंट जमा करने जाएंगे, ODL Mode में, ठीक, और इसमें असाइनमेंट आपको जमा करने कहीं नहीं जाना। इसके बाद इसमें एग्जाम सेंटर भी आपको चुनना होता है, असाइनमेंट लिखना होता है हाथ से और ले जाकर स्टडी सेंटर पे जमा कर सकते हैं या फिर डाक द्वारा भी भेज सकते हैं। एग्ज़ाम आपको एग्ज़ाम सेंटर पे जाना होगा, ऑफलाइन मोड में होगा, ठीक, लिखित, और क्लास इसका भी चलता है ऑफलाइन मोड में ही आपको चलेगा स्टडी सेंटर पे सप्ताह में एक दिन। इसमें क्या होता है कि आपको रीजनल सेंटर नहीं चुनना है, स्टडी सेंटर नहीं चुनना है, एग्ज़ाम सेंटर नहीं चुनना है, असाइनमेंट आपको ऑनलाइन जमा करना है, एग्ज़ाम भी आपका ऑनलाइन होगा, क्लास भी आपका ऑनलाइन चलेगा। ठीक, अब यहाँ आता है कि असाइनमेंट जैसे आप ऑनलाइन जमा कर सकते हैं, लिंक प्रोवाइड कराएगा इग्नू, उस पर आप अपना स्कैन करके जो लिखे हैं वो जमा कर सकते हैं, और जमा कर सकते हैं। ठीक, इसके बाद ये है कि इसमें है कि एग्ज़ाम सेंटर आप भरेंगे, एग्ज़ाम सेंटर पे जाएंगे, आपको लिखित एग्ज़ाम देना होगा ऑफलाइन मोड में, एग्ज़ाम ऑनलाइन ही होगा। क्लास इसमें आप स्टडी सेंटर पे एक दिन जाके यहाँ पे कर सकते हैं, सप्ताह में एक दिन, और इसमें क्लास करने का कोई सवाल ही नहीं है कि आपका ऑफलाइन मोड में होगा, केवल ऑनलाइन मोड में आपका क्लास चलेगा और जैसे भी हो आपको इग्नू हर तरह से सूचना कर देगा। तो ये एक बेसिक अंतर था, ज़्यादा कुछ नहीं है। इसमें परंपरागत ये सिस्टम है इसलिए इसमें ज़्यादा कोर्स हैं, इसमें मात्र कुछ गिने चुने कोर्स हैं, लेकिन अधिकतर छात्र इसी में एडमिशन लेते हैं। इसके बाद फीस की बात करें तो जो प्रोग्राम इसमें संचालित होते हैं, जितना कोर्स फीस इसमें रहता है उतना ही जो इसमें कोर्स संचालित होंगे उतना फीस इसमें ही रहेगा। अन्य कोई भी जानकारी आपके मन में है तो निश्चित तौर पे आप हमसे कमेंट करके अवश्य पूछ सकते हैं।